यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ पर लगाने के लिए एक कंपणी नेहामी भी भर दी है उपायुत कुलू यूनुस ने बताया कि मोबाइल कंपणीों से भी बातचीत की जा रही है और जैसे ही कोई प्रेटक हिमाचोर में प्रवेश करता है तो उसे मोबाइल फोन में मैसेज के माध्यम से गो कुलू गो प्रेटक कुलू घाती की वादियों में लापता ना हो और देश भर में इस वेबसाइट की चर्चा की जा रही है लेकिन प्रेटक पंजी करणों में लापर वाही बरत रहे हैं तो कुल्लू में घूमने जाने वाले प्रेटकों के लिए एक अच्छी खबर है अब लापता नहीं हो पाएंगे प्रेटक क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो ट्रैकिंग पर जाते हैं प्रेटक कुल्लू में वो लापता हो जाते हैं तो अब गो कुल्लू वेबसाइट लौ करवाएंगे उनके रूट पर भटकने का खत्रा कम हो जाएगा क्योंकि कहीना करी इस वेबसाइट के जरीए उनकी लोकेशन को ट्रैक किया जाएगा और जो भी डिटेल्स उन्होंने अपने बारे में भरी होगी उन सभी की सहायता से उन्हें खोजने का प्रयास किया जाएगा और रूट पर भटकने का खत्रा कहीना कहीं कम हो जाएगा तो सलानियों के लिए अच्छी खबर है कुलू में अब जो भी ट्रैकिंग के लिए जाते हैं प्रयाटक जो जाते हैं वो गो कुलू गो डॉट कॉम वेबसाइट पर अपना पंजीकर्ण करवा सकते हैं सलानियों को इंटरनेट की सुविधा दी जाएगी जिसके चलते ट्रेस उनकी लोकिशन की जा सकेगी और रूट पर भटकने का खत्रा कम हो जाएगा तो प्रयाटक को गो कुलू गो डॉट कॉम से जोड़ा जाएगा जिसके चलते सलानियों को इंटरनेट की सुविधा भी दी जाएगी और इसे के चलते प्रयाटक जो है उनके लिए अच्छी खबर यहाँ पर आई है रूट पर भटकने का खत्रा बहुत जादा कम हो जाएगा क्योंकि इस वेबसाइट पर अगर कोई प्रयाटक अपना पंजीकर्ण करवाता है तो उसकी लोकेशन को भी ट्रेस किया जा सकता है हमने अभी पिछले साल गोकुलू.com वेबसाइट लाँच की थी उसका मैंने अभी देखा है कि हम यूज हो रहा है पर अफिशेंटली यूज नहीं हो रहा है उसके लिए हमने अभी मीडिया के माध्यम से भी सोशल मीडिया के माध्यम से भी और पर अपर जो हमारे रोड सा जो मोबाइल कनेक्टिविटी उन से बात कर रहा हूं कि क्या कोई ऐसा मैसेज जब हमाचल में एंटरी होती है टूरिस्ट की क्या उनके मोबाइल पर ऐसा मैसेज डिस्प्ले हो सकता है कि क्या अगर कोई ट्रेकिंग के लिए जाना चाहता है तो वो इस वेबसाइट का यू झाल झाल